इस वक्त हम मझौलिया प्रखंड के डुमरी पंचायत में हैं और ये Gandak नदी है। आप देख पा रहे हैं कि इसका कटाव कितना तेज़ी से हो रहा है। अभी मानसून नहीं आया है, तीन दिन की बारिश में ये कटाव है और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इस कटाव से जब मानसून आएगा तो इस गांव की क्या स्थिति होगी, इस पंचायत की क्या स्थिति। आपको एक तस्वीर दिखा रहे हैं, ये तस्वीर देखिए आप, ये मकान है, यहाँ तक सेट बैग लगाया गया है, मकान कटाव यानी ये पिछले बाढ़ में यहाँ पे कटाव हो चुका है। इस बार जब बाढ़ आएगा तो शायद भगवान भरोसे ये मकान बच जाए, लेकिन बचने की कोई उम्मीद नहीं नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ पे ना तो ठोकर का निर्माण किया गया और ठोकर का जो निर्माण किया गया है, आप इस सेट बैग को देख लीजिए, ये सिर्फ मिट्टी से भरा हुआ, तो ये मिट्टी कितने देर तक यहाँ पे ज़मीन पर रहेगा इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये सिर्फ मिट्टी है और सेट बैग के नाम पर सिर्फ मिट्टी भर के बैगों में डाला गया है। पंचायत के मुखिया पति हमारे साथ हैं सोनू जी, हम बात करेंगे। तो ये बताइए, ये गांव कैसे बचेगा इस बार?
हम लोग तो भगवान भरोसे हैं, प्रशासन से बार बार हम लोग गुहार लगाते रहते हैं कि हमारे गांव में लगातार ये डुमरी महनवा जो है इस मझौलिया प्रखंड के सबसे कटाव कटावग्रस्त इलाका है, सबसे बाढ़ प्रभावित इलाका है। और हम लोग ने ये पिछले साल भी इस घर को बचाने के लिए मीडिया के माध्यम से या सर प्रशासन बीडीओ साहब या सीओ साहब के माध्यम से अपने बात को पहुंचाने का काम किया, लेकिन अभी तक इस साल अब बाढ़ मानसून शुरू होने वाला है और बाढ़ भी आने वाला है और अभी तक हम लोग राम भरोसे बैठे हुए हैं, भगवान के भरोसे बैठे हुए हैं। न जाने कब प्रशासन से उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं कि कब हम लोग के सुरक्षा के लिए यहाँ ठोकर का निर्माण कराया जाएगा।
अगर ये तो मकान पिछले बार तो काफी प्रभावित हुआ है, दिख रहा है।
ये मकान पिछले साल इसमें नदी अंदर से अंदर तक देख देखा जाए, अंदर तक ये नदी इसको डैमेज कर दी है और ये इस इस साल इसको अगर नहीं बचाया गया तो ये बच बच पाना मुश्किल है।
यहाँ पे ग्रामीण भी है, उनसे भी हम बात करेंगे। क्या परेशानी भाई यहाँ?
परेशानी यही है कि ये कोई पदाधिकारी नहीं आ रहा है, यहाँ कटाव हो रहा है, एक ठो घर बचा है वो भी इस साल चल जाएगा। हम लोग कोई प्रशासन, चाहे विधायक, चाहे डीएम साहब, कोई भी, चाहे जल संसाधन विभाग वाला कोई पदाधिकारी आकर नहीं देख रहा है। अगर नहीं होने पर हम लोग एकदम नदी में इस साल बह जाएंगे, इसलिए इस पर पूरा ध्यान दिया जाए प्रशासन का।
तो इनका साफ कहना है कि अगर ससमय निर्माण नहीं हुआ, ठोकर का निर्माण नहीं हुआ, तो ऐसे में ये घर जो है गर्भ में समा जाएगा इस नदी के, और ये गांव जो डुमरी पंचायत है ये पूरी तरह से बाढ़ में बह जाएगा, क्योंकि ठोकर का निर्माण नहीं हुआ है। और यहाँ के लोग जिला प्रशासन से उम्मीद कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं मदद की, ताकि ठोकर का निर्माण हो और इस गांव को बचाया जा सके। जितेंद्र कुमार गुप्ता, ETV Bharat, Bettiah.